नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल में। और आज हम बात करने वाले हैं भारत की रणनीतिक जीत, कहें क्या इसको, त्रिंकोमाली तेल टैंक फॉर्म सौदा जो होने जा रहा है भारत और श्रीलंका के बीच में। भारत सरकार इसके लिए 16 महीनों से 16 महीनों से लगी हुई थी इस सौदे को करने के लिए। और केवल भारत ही नहीं बल्कि चीन भी ये जो सौदा है वो श्रीलंका के साथ करना चाह रहा था, ये जो डील है वो श्रीलंका के साथ करना चाह रहा था। तो क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्या ऐसी चीजें हैं इसके लिए कि भारत की रणनीतिक जीत इसको कहा जा रहा है? केवल 16 महीने ही नहीं हम इसको कह सकते, अपितु 35 साल पहले भी एक जो सौदा हुआ था, मतलब कि एक एग्रीमेंट हुआ था भारत और श्रीलंका के बीच में। राजीव गांधी जब प्रधानमंत्री थे तब उन्होंने भारत और श्रीलंका के बीच में समझौता हुआ था, तो उन्होंने इसी त्रिंकोमाली तेल टैंक फार्म के ऊपर उन्होंने कहा था कि ये हमें दे दीजिए, ये हमारे साथ आप सौदा कर लीजिए। खैर सारी चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं। ये हैं वो टैंक जिनके ऊपर ये सौदा होने जा रहा है, कहाँ पर ये जगह है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये जो जगह है ना जहां पर ये सौदा हो रहा है, मतलब श्रीलंका में, श्रीलंका में कहाँ पर है, वो जो पोजीशन है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के लिए। तो अब यहाँ पर बहुत आ, मतलब जल्द ही इनके ऊपर हस्ताक्षर यानी साइन जो है वो होने जा रहे हैं इस समझौते के ऊपर। और दोनों देशों के जो तनावपूर्ण संबंध हैं, यानी जैसा कि हमें भारत और श्रीलंका के बीच में जैसे रिलेशनशिप दिखते हैं वो काफी ज्यादा तनावपूर्ण रह रहे हैं। अब उसका रीजन भी जानेंगे क्या है, थोड़ा बहुत हम हिस्ट्री को भी खंगालने वाले हैं कि क्यों ऐसा हो रहा है कि भारत और श्रीलंका के बीच में तनावपूर्ण जो संबंध है वो बन रहे हैं, और बावजूद इसके कि अब एक सकारात्मक सोच देखी जा रही है, संकेत हमें मिल रहा है कि अब इस डील के कारण काफी ज्यादा रिश्ते जो हैं वो सुधर जाएंगे। खैर उन रिश्तों पे जाने से पहले हम बात कर लेते हैं ये त्रिंकोमाली तेल फार्म क्या है, इससे भारत को क्या-क्या फायदा होने वाला है। देखिए ये बनाए किसने थे, सबसे पहले बात तो उठती है बनाए किसने थे। ये जो आप देख रहे हो ना, ये जो ये छोटे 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 दिख रहे हैं, एक्चुअल में हर टैंक के अंदर बारह हजार बारह हजार किलोलीटर तेल की एक क्षमता है हर एक टैंक के अंदर, और 99 टैंक्स हैं ऐसे। ये जो 99 हैं ये मैंने तो थोड़े से दिख रहे होंगे, लेकिन 99 टैंक्स हैं। अभी जंग लगी हुई है इनके ऊपर। हाँ, बनाया किसने था, इंपॉर्टेंट बात ये आती है। देखिए उस वक्त जब भारत मतलब श्रीलंका पर भी अंग्रेजों का कब्जा हुआ करता था, भारत के ऊपर भी अंग्रेजों का कब्जा हुआ करता था, तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजों को लगा कि यार हमें भी ना कहीं पर ये तेल भरने के लिए, मतलब होती है ना जहाजें। अब देखिए ब्रिटिश जो थी वो इतनी ज्यादा पावरफुल क्यों थे ब्रिटिश, क्योंकि उनकी नेवी ज्यादा पावरफुल थी। अब नेवी की जो जहाज थी उनको चलाने के लिए क्या चाहिए होता है, उनको चलाने के लिए चाहिए होता है ईंधन। अब अब क्या होता है कि हम अंग्रेजों ने क्या किया, कुछ एक जगह पे ईंधन के लिए, ईंधन स्टोर करने के लिए, तेल स्टोर करने के लिए जगह बनाई उन्होंने। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट थी ये वाली, मतलब इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पर एशिया की साइड में इन्होंने ये त्रिंकोमाली समझ इनको इस जगह को चुना, और यहाँ पर इन्होंने 99 टैंक्स, जो एक तरीके का एक टैंक का एक फार्म यहाँ पर लगा डाला इन्होंने। देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब हुआ था तो वो यूरोप की साइड में होता, लेकिन सेकंड वर्ल्ड वॉर होते होते वो अपने एशिया के साइड भी आ गया था। यहाँ पर ये जो त्रिंकोमाली है, इवन इतना प्रभाव था जापान का, जापान ने आकर यहाँ पर दो जहाज ब्रिटिश की तो डुबो भी दी थी। तो यहाँ पर जब एशिया में या।
कहें कि अपनी पावर को बढ़ाने के लिए, ताकि यहाँ पर कभी भी कोई जहाज आए तो उसको ईंधन की जरूरत पड़े, तो अंग्रेजों ने वर्ल्ड वॉर सेकंड के दौरान क्या कहें, वर्ल्ड वॉर सेकंड होने से पहले यहाँ पर एक ये कर लिया था, अपना एक फॉर्म बना लिया, फार्म बना लिया था, तेल टैंक का एक फार्म बना लिया था। तो ये किसने किया था? द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भरने, ईंधन भरने के वाले स्टेशन के रूप में अंग्रेजों द्वारा बनाया गया था। और केवल यही नहीं, बहुत सारी जगह बनाया गया था ये। अब क्यों इतना इंपॉर्टेंट है? तेल ही तो भरने के लिए था सर, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है ये? आ, कोई भी बना सकता है। जैसे अब हम जब रास्ते में जा रहे होते हैं तो रास्ते में जब गाड़ी के लिए तेल की जरूरत होती है तो हम भी तो वहाँ पेट्रोल पंप देखते हैं, तो ये पेट्रोल पंप ही तो हुआ एक तरीके से। तो इतना इंपॉर्टेंट क्या इंपॉर्टेंट है? इंपॉर्टेंट ये है, आ, ये जो है कहाँ गया ये भैया? हाँ, गहरे पानी में स्थित प्राकृतिक बंदरगाह के करीब ये जो है चाइना बे, यहाँ पर आप देखेंगे ना चाइना बे यहाँ पर है। खैर मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ये रहा, ये जो चाइना बे है ना, यहाँ पर, यहाँ पर है ये स्थित जगह जहाँ पर 99 टैंक्स है। क्लियर हुआ? तो यहाँ ये सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है, ये विश्व का सेकंड नंबर प्राकृतिक बंदरगाह है। अब देखिए प्राकृतिक बंदरगाह है, नेचुरल पोर्ट का मतलब समझिए। नेचुरल पोर्ट का मतलब होता है जैसे कि आप जब समुद्र को देखते हैं, आप कभी देखा भी होगा आपने समुद्र, तो ये जो लैंड है ऐसे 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 यहाँ पर ऐसे जाता है, तो यहाँ पर पानी होता है। तब जब आप यहाँ पर पानी होता है, ठीक है, यहाँ नीचे नीचे जाते जाते बहुत ज़्यादा गहराई हो जाती है, ये पानी है, ठीक है। तो जब आप जाते हैं तो आप जैसे पैर रखते हैं तो थोड़ा सा अंदर गए आप, फिर धीरे धीरे नीचे जाते हैं तो नीचे जाते हैं तो गहराई बढ़ती जाती है। तो ये वो वाली चीज़ नहीं है कि नेचुरल पोर्ट का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो है वो और मतलब स्टार्टिंग में इतनी जगह है कि पूरी की पूरी जहाज यहाँ पर आके रुक जाए, रुक सकती है। मतलब क्या होता है कि जो गोवा के जो पोर्ट हो गए वहां पर तो मिट्टी है स्टार्टिंग में, यहाँ पर तो पोर्ट जो है वो काफी दूर रोके जाते हैं और उन मतलब कि जहाज जो है वो काफी दूर रोके जाते हैं और उन जहाज से सामान उतार कर छोटी छोटी जहाज के अंदर वहां पर पोर्ट तक लाया जाता है। तो ऐसा होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, ये प्राकृतिक बंदरगाह है, यहाँ पर सीधी जहाज अंदर आके रुक सकती है, यानी यहाँ से एंट्री की जहाज ने तो वो शिप जो है वो यहाँ पर आके रुक सकती है, एग्जैक्ट यहाँ पर आके रुक सकती है, यहाँ पर कोई खोदने की जरूरत नहीं है। तो सबसे सेकंड सेकंड सबसे बड़ा जो है ये नेचुरल पोर्ट है। फर्स्ट पे कौन है? फर्स्ट पे आता है ऑस्ट्रेलिया का सिडनी हार्बर, तो वो फर्स्ट पे आता है और सेकंड नंबर पर ये आता है। अब जो इसकी स्थिति है ना, अब इसकी जो पोजीशन आप देखेंगे ना कहाँ पर है, श्रीलंका के इस साइड में सबसे व्यस्त मार्गों में से ये इंडियन ओशन के सबसे व्यस्त मार्गों में एक जगह स्थित है। अब यहाँ पर देखिए, सिर्फ यहाँ पर और यहाँ पर हमें अब ये जो समझौता हो रहा है, अब हमें करना क्या है, यहाँ पर अपनी सेना बिठानी है या फिर यहाँ पर अपनी सुरक्षा करनी है, यहाँ पर सुरक्षा करनी है, पूरा का पूरा ये जो पोर्ट है देखिए अंदर तक जा रहा है, ये पूरा का पोर्ट जो है वो सुरक्षित हो जाएगा। और हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट ये पोजीशन है। अब जैसे चाइना जो है वो भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है तो उसको हम काउंटर करने पर यहाँ पर कामयाब होने वाला है। अब आगे चलते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्यों हो रही है, ये साथ ही साथ ये और देख लेते हैं। देखिए ये जो चीज़ है वो भारत श्रीलंका समझौता 1987 में भी इस बात की इसकी आ, कहें कि सामने रखी गई थी। उस वक्त जो समझौता हो रहा था इसकी कल्पना की गई थी कि हाँ आप ये पोर्ट, ये जो निन्यानवे जो 99 जो है वो हमें दे दीजिए ताकि हम इसको सही से यूज़ कर सकें।
बारह हर एक टैंक के अंदर बारह हजार किलोलीटर को भरने की क्षमता है। अब यहाँ पर 2003 के अंदर इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने इस तेल फॉर्म का काम करने के लिए एक श्रीलंका की सहायक कंपनी लंका आईओसी की स्थापना की थी और उस लंका आईओसी ने 15 टैंक को तो सही कर लिया, ये ठीक है, बाकी नहीं हो पा रहे हैं। अब यहाँ पर इसको चल इसके चलते क्या हो रहा है कि भारत के साथ हाथ मिलाया जा रहा है। चीन भी इसके पीछे पड़ा था, काफी टाइम से चीन इसके पीछे पड़ा था। अब देखते हैं इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। अब जैसे मैंने कहा आसान पहुंचा, ये त्रिंकोमाली के गहरे जल में के प्राकृतिक बंदरगाह पर स्थित है। मैंने कहा गहरा जल, आपको बताया ना कि इसमें ये वाली पोजीशन नहीं है कि आप जा रहे हो धीरे धीरे, यहाँ मिट्टी है मिट्टी है, यहाँ तो भैया गहरा पानी स्टार्ट हो जाता है, तो जहाज जो है, शिप जो है वो एग्जैक्ट आके लैंड के पास रुक सकती है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी। दूसरी चीज क्या है, रणनीतिक स्ट्रेटेजिक पोजीशन है। स्ट्रेटेजिक पोजीशन कैसे है कि व्यस्त शिपिंग लेन की जगह पर स्थित है। कहां पर, जरा देख पा रहे हो आप यहाँ पे, जो जहां पर व्यापार हो रहा है ना, अरे हाँ, जहां पर व्यापार होता है ना, तो वहां पर व्यापार होने वाली उस जगह पर यह स्थित है त्रिंकोमाली। क्लियर हुआ? अच्छा, अब यहां पर जो ये डील हो जाएगी, इसके चलते भारत और श्रीलंका दोनों के लिए ये आर्थिक रूप से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण जगह हो जाएगी, यानी आर्थिक रूप से फायदा होने वाला है श्रीलंका को भी। क्लियर? भारत ने बहुत इसके लिए मेहनत की, मैंने कहना ना 16 महीनों से लगातार लगी हुई है। अब मैं जानूंगा कि भी इन ये समझौता यहाँ पर क्यों हुआ है, क्यों। अब देखिए श्रीलंका जो है वो एक समझौते से ऑलरेडी पीछे हट चुकी है, अभी उसके बारे में बात करने वाले हैं। अभी थोड़ा इस समझौते के बारे में और बात करते हैं। 1987 में जो समझौता हुआ था, तमिल और सिंहल समुदाय के बीच में जो समझौता हुआ था, क्यों भारत और श्रीलंका के जो रिश्ते हैं वो इतने तनावपूर्ण हैं? रीजन ये है कि आपको पता है कि जब जो श्रीलंका है वहां पर माइनॉरिटी के अंदर जो तमिल है और मेजोरिटी के अंदर बुद्धिज्म है। वहां पर जो बुद्धिज्म है तो वहां पर क्या हुआ, तमिल लोगों का पहले देखिए एक इतिहास की जब अंग्रेजों का शासन हुआ करता था तो अंग्रेज जो थे यहाँ पर अपना शासन करने के लिए तमिल लोगों को यहाँ पर लेके गए थे भारत से, तो वहां पर इनको काम समझाया गया। इवन जो तमिल थे श्रीलंका के अंदर वो बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे थे, उनका काफ़ी ज़्यादा सरकारी जगह के ऊपर उनका अच्छा मतलब रुतबा था, संख्या में भले कम थे लेकिन इनका सरकार के अंदर काफ़ी ज़्यादा रुतबा था जिसके इनकी ही चलती थी। लेकिन जब श्रीलंका आज़ाद हुआ तो यहाँ पर मैं जो मेजोरिटी के अंदर थे उन्होंने जो तमिल थे इनको भगाना स्टार्ट किया, इनके हक छीनने स्टार्ट किए, जिसके चलते आपको पता है काफ़ी सारे समुदाय बने थे, समुदाय बने, उसमें से एक समुदाय जो था लिट्टे नाम से बाहर निकल के आया। वहां पर उसके उसको खत्म करने के लिए श्रीलंका ने फिर हेल्प मांगी, सिविल वॉर चला था श्रीलंका के अंदर, तो हेल्प मांगी थी भारत से, भारत ने अपनी सेना वहां पर भेजी थी। अब जिसके चलते सेना भेजी थी तो चेन्नई के अंदर राजीव गांधी को आत्मघाती बम में उड़ा दिया गया था, यानी मार दिया गया था। तो ये जब चीजें हमें भी झेलनी पड़ी थी, लेकिन बावजूद श्रीलंका के लोगों को लगता है कि इन्होंने लिट्टे का साथ दिया था, हमारे जो देश के अंदर यानी श्रीलंका के जो अंदर टर्मोइल हुआ, यानी जो अशांति फैली, जितना भी ये सिविल वॉर हुआ वो सारा भारत के कारण हुआ, क्योंकि भारत ने जो है वो यहाँ पर तमिल लोगों को ट्रेनिंग दी थी। स्टार्टिंग में दी थी भारत ने, ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में भी दी थी, लेकिन बाद में जब बात हुई इन चीज़ों को चलते तो भारत ने श्रीलंका का साथ भी दिया था, जिसके चलते प्रधानमंत्री को हमें खोना भी पड़ा था। तो ये सब चीज़ें नहीं इन्होंने नहीं देखी शायद। अच्छा, अब चलते हैं इसके ऊपर थोड़ा सा बात कर लेते हैं। इस समझौते के सूत्रधार भारत के प्रधानमंत्री राजीव गांधी और श्रीलंका के जो राष्ट्रपति उस वक्त के जे आर जयवर्धन थे, और इसी कारण इस समझौते को राजीव जयवर्धन समझौता कहा जाता है। 1987 में इस पर साइन हुए थे और इसमें जो था कि तमिल और सिंहल समुदाय के बीच में जो था वो जो गृह युद्ध चल रहा था, सिविल वॉर चल रहा था, उसको शांत करने के लिए किया गया था। अब इसके चलते तेरहवां संविधान संशोधन हुआ था श्रीलंका के अंदर। खैर उसके बारे में बात करेंगे वो तेरहवां संविधान संशोधन क्या था। और इस समझौते के अंदर ही क्या हुआ था, श्रीलंका ने भारत को कहा था कि आप इंडियन पीस कीपिंग फोर्स जो है वो इधर श्रीलंका में भेज दीजिए, और भारत ने वो भेजी भी थी। और इस समझौते में कहा गया था कि जो श्रीलंका में जो भारतीय मूल के जो लोग हैं उनके हितों की रक्षा की जाए, वहां पर श्रीलंका में जो तमिल अल्पसंख्यकों के अधिकारों को सही बैलेंस किया जाए, वहां पर उनकी जो मांगे हैं उनको पूरा किया जाए। इवन जो है वो तमिल जो लोग हैं वहां पर अपनी इक्वालिटी मांग रहे थे। हमें मैं क्या कह रहा हूँ कि तमिल लोगों तमिल लोगों को हायर एजुकेशन में एडमिशन लेना वहां पर उस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था, इसलिए तो उनको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिल रही थी, उनको पढ़ाई वहां पर नहीं मिल रही थी, हायर एजुकेशन नहीं मिलेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे। तो इस करके इन्होंने काफी सारे संगठन बनाए थे तमिल लोगों ने। तो यहाँ पर इनकी बात ये थी कि तमिल लोगों की कि हमें बराबरी का हक तो दे दो यार, कम से कम हम इस देश में रह रहे हैं, हमें हक तो मिलना चाहिए, हमें न्याय का, हमें सम्मान का, जो हम पढ़ना चाहते हैं हम चीज़ों का हक ही तो ले रहे हैं। तो इसके चलते हुए इनकी मांग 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 मानने मानने के जो यहाँ पर फैसला किया गया था। अब इसके चलते तेरहवां संविधान संशोधन किया गया था, कहाँ पर, श्रीलंका के अंदर, जिसके अंदर प्रांतीय प्रोविंशियल काउंसिल को बनाने की बात की थी, प्रोविंशियल काउंसिल को लागू किया जाएगा। ठीक है, ये 1987 की बातें हैं। अब तनावपूर्ण संबंध क्यों है, थोड़ा बहुत इसके ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे बड़ा रीजन तो एक तो देखिए जो मैं कह रहा हूँ कि तमिल और सिंहल के बीच में जो वॉर हुआ था, सिविल वॉर जो हुआ था, जिसके करके श्रीलंका के लोगों को लगता है कि भारत ने उसे समर्थित किया था। फिर ये आते हैं भाई साहब चीन, तो चीन चीन का हस्तक्षेप है, चीन का इतना ज़्यादा हस्तक्षेप है कि वहां पर की जो राजनीति है उसके ऊपर असर पड़ रहा है अब यहाँ पर। अब राजनीति भी लोग मतलब ऐसा समझो कि वहाँ के जो राजनेता वो चीन से पूछ रहे हैं कि भाई साहब हम कर लें क्या उनके साथ समझौता, तो लगभग ऐसा होता जा रहा है। ठीक है, अब चीन का ऐसा क्यों हो रहा है कि चीन ने सबसे ज्यादा बड़ा यहाँ पर निवेशक है, इन्वेस्टर है चीन श्रीलंका के अंदर। श्रीलंका के अंदर कैसे कि देखिए 2010 19 2010 से लेकर 2010 से लेकर 2019 तक एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी कहें कि जो विदेशी जो रुपया आया है, 100% रुपया आया है श्रीलंका के अंदर, उस 100% हिस्से में लगभग साढ़े तेईस परसेंट यानी 23.6% जो हिस्सा है वो अकेला चीन का है। भारत का हिस्सा कितना है? Ten point two, ten point four percent, ten point four percent सिर्फ और सिर्फ भारत का हिस्सा है। तो देखा जाए तो निवेशक के तौर पे, इन्वेस्टर के तौर पर श्रीलंका का सबसे ज्यादा बड़ा हिस्सा हो गया। दूसरी चीज, श्रीलंका ने चीन ने श्रीलंका को कह रखा है कि आप अपना सामान आके इधर चीन के अंदर भैया बिना बेरोक टोक बेचिए। तो एक तो ये सुविधा दे रखी है, साथ ही साथ श्रीलंका ने हम्बनटोटा बंदरगाह को संभाल रखा है। खैर ये तो इन्होंने हड़प ही रखा है, चीन को इतना ज़्यादा श्रीलंका को इतना ज़्यादा रुपया दिया कि भैया उनसे वापस दिया नहीं गया। उन्होंने कहा अपना एक हम्बनटोटा दे दो 99 ईयर्स के लिए, तो एक तरीके से इन्होंने उसके ऊपर कब्जा कर लिया है। और ये जो किया है ना, ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स जो स्ट्रेटेजी के तहत ये कर रहा है चीन की, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स का मतलब ये है कि वो भारत को भारत को चारों तरफ से घेरने की कोशिश कर रहा है, ऊपर से, यहाँ समुद्र से। तो यहाँ पर ये श्रीलंका बैठा तो यहाँ हम्बनटोटा के ऊपर यहाँ पर लेके बैठ गए यहाँ पर अपनी जगह पे, ताकि भारत को ये घेर सके। तो अच्छा, एक ये समझौता हुआ था कच्चा तीवू द्वीप समूह मुद्दा। ये क्या था, 1974 में ये जो एक यहाँ पर कोई रहता नहीं था इस द्वीप समूह पे, ये रहा आप देख रहे हैं, आपके लिए लेके आया हूँ मैं, सारी इमेज भी है यहाँ पर। तो यहाँ पर एक समझौता हुआ, इस समझौता के चलते ये जो यहाँ पर कोई रहता नहीं था इस द्वीप को, ये पकड़ा दिया श्रीलंका को। अब यहाँ श्रीलंका को पकड़ा दिया तो इसके चलते भी काफ़ी ज़्यादा विवाद रहता है। विवाद रहता है कि यहाँ पर जो भारत के जो लोग हैं वो मछली पकड़ने के लिए जाते हैं तो कभी-कभी वो इस लाइन को क्रॉस करके इस आइलैंड के ऊपर अपने जालों को छुपा छुपा के मतलब सुखा रहे होते हैं। अब यार देखो वो आए हैं मछली पकड़ने, तो गहरे पानी में मछली पकड़ेंगे, खाली हाथ जाने से तो बेटर है, उनको लगता है कि यहाँ पर बैठ कर यहाँ पर जाकर एक बार जाला सुखाकर अपना मछली पकड़ लें वहाँ पर। देखिए मछली उद्योग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे उत्तर भारत में गेहूं ये सब चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मछली पालन या मछली पकड़ना उतना यहाँ पर विवाद का कारण बनता है। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मछुआरों को लेकर संबंधित इशू उठते हैं इसके इस चीज़ को लेकर। कच्चा कच्चा तीवू द्वीप मुद्दा क्लियर हुआ। अब आओ जरा श्रीलंका का जो संविधान जो था उसमें तेरहवां संशोधन हुआ था, उसके बारे में बात करते हैं। 1987 में थोड़ा बहुत हम हिस्ट्री को भी जान रहे हैं ना इसके साथ साथ, ये वो है, मैं इमेज यहाँ पर भी लेकर आया हूँ, फिर से मैं ये चीज़ें बताता हूँ। देखिए 1987 में ये समझौता हुआ, समझौते के तहत क्या कहा गया कि जो श्रीलंका के अंदर जो भी भारत के मूल के लोग जो हैं या फिर जो तमिल लोग हैं, उनकी समानता, न्याय, शांति, सम्मान, इनके लिए जो मांग कर रहे हैं उनको पूरा करने के लिए जो प्रोविंशियल काउंसिल है उनको शक्ति, उनको पावर दी जाए, ये बात कही गई थी। और इसके लिए उन्होंने तेरहवां संविधान संशोधन किया था कि प्रोविंशियल काउंसिल को पावर दी जाएगी, इसलिए श्रीलंका के अंदर ये तेरहवां संविधान संशोधन किया गया था। हो गया, लेकिन बावजूद इसके ये लागू नहीं हुआ। आज भी लोग श्रीलंका के अंदर जो तमिल के जो लोग हैं, श्रीलंका तमिल जो है वो तमिलनाडु में शरण मांग रहे हैं, क्योंकि इस चीज़ को अभी तक सही से लागू नहीं किया गया। दूसरी चीज़ क्या है, श्रीलंका पीछे हट गया। श्रीलंका पीछे किससे हट गया? एक कोलंबो पोर्ट के अंदर ईस्ट ईस्ट कंटेनर टर्मिनल का प्रोजेक्ट चल रहा था, जिसमें भारत और जापान भी शामिल थे। और ये जो तीन तीन जो देश थे, भारत, जापान और श्रीलंका, इसमें श्रीलंका ने कहा भाई साहब हमारे ना घर में ही, हमारे मतलब कि देश के अंदर ही कुछ लोग इस चीज़ का प्रदर्शन कर रहे हैं। खैर वो एक अलग मुद्दा है, इन्होंने वो बहाना दे दिया, कह दिया कि हमारे ही देश के जो लोग हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं, कृपया करके आप ये अपना प्रोजेक्ट बंद कर दीजिए। तब यहाँ पर ये एक तरीके से कहें कि ट्रिंकोमाली समझौता होने के पीछे ये भी एक रीज़न कह सकते हैं। क्लियर। अब थोड़ा बहुत हम सहयोग भी जान लेते हैं। हमने देख लिया कि भैया हाँ दोनों देशों के बीच में इतना ज़्यादा विवाद चल रहा है, सहयोग भी कहाँ हुआ है? सहयोग ये हुआ है कि four pillar inter initiative start किया गया। इस इनिशिएटिव के तहत क्या हो रहा है कि श्रीलंका के जो इकोनॉमिक क्राइसिस है उसको कम करने की कोशिश की जाएगी, जिसके अंदर चार चीज़ों को प्रायोरिटी दी जा रही है। Line of credit, currency swap agreement, modernisation project, जैसे कि भारत के अंदर जो हाउसिंग प्रोजेक्ट जो चल रहे हैं वो उसको लेकर एक इंडियन इन्वेस्टमेंट यहाँ पर जो है वो शामिल होगी। संयुक्त अभ्यास भी हो रहे हैं, संयुक्त अभ्यास जैसे भारत और श्रीलंका के बीच में जो सैन्य अभ्यास हुआ, मित्र शक्ति काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ये पेपर में पूछा जा सकता है। नौसैनिक अभ्यास हुआ था, स्लिनेक्स इसको नाम दिया गया था, इन दोनों देशों के बीच में था। साथ ही साथ इन दोनों के बीच में जो श्रीलंका जो है वो बिम्स्टेक में शामिल है, बिम्स्टेक और शार्क में शामिल है। बिम्स्टेक की फुल फॉर्म आप देख सकते हो, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, तो इसमें शामिल है, साथ ही साथ सार्क में शामिल है, जिसको जिसको लीड कौन करता है, मुख्य भूमिका कौन निभाता है, भारत निभाता है। और सागर विजन, देखिए श्रीलंका जो है neighbour first, neighbourhood first policy और सागर, इन दोनों के साथ साथ भारत की इस मतलब भारत की चिंता करता है कि इंडियन ओशन जो है वो भारत के फेवर में, मतलब इंडियन ओशन जिस तरीके से चाइना जो कहता है कि इसके ऊपर हमारा भी मतलब ये यहाँ पर अपना कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, इंडियन ओशन को अपने अंदर लेने की कोशिश कर रहा है, ताकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा व्यापार होता है ना, तो इस चीज़ में जो श्रीलंका है वो भारत का समर्थन कर रहा है, चिंता व्यक्त कर रहा है कि भारत की स्ट्रेटेजी यहाँ पर मजबूत होनी चाहिए। क्लियर हुआ। अब आते हैं आगे की राह क्या हो सकती है। देखिए नेबरहुड जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी जो है, जो भारत चला रहा है काफ़ी सारे देशों के साथ, तो उसके अंदर क्या है कि इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर हम क्या कर सकते हैं, श्रीलंका के साथ अपने रिश्तों को और अच्छा कर सकते हैं, जिसके चलते कि हमारी रणनीतिक जीत तो हुई हुई है, क्योंकि श्रीलंका हमारे हिंद महासागर को यानी इंडियन ओशन को सपोर्ट तो कर ही रहा है। साथ साथ जो एक ये 2005 में शुरू की थी भारत ने, ठीक है, 2005 में शुरू की थी। साथ साथ एक आइलैंड डिप्लोमेसी जो हम चला रहे हैं उसके कर उसके चलते भी हम यहाँ पर श्रीलंका के साथ हम अपने रिश्तों को सुधार सकते हैं। वहाँ पर अगर कोई थ्रेट पैदा होता है तो उसको हम आ, उसको हम काउंटर कर सकते हैं। और दोनों देशों के बीच में क्या करना होगा, दोनों देशों के बीच में प्राइवेट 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 इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देना होगा, एक दूसरे के साथ आना होगा। तो ये चीज़ें हैं। तो आई थिंक आप लोगों को ये मुद्दा समझ में आएगा क्यों इतना इंपॉर्टेंट है त्रिंकोमाली समझौता, जिसके चलते भारत सरकार ने काफ़ी टाइम से मशक्क़त कर रही थी, अब जाकर जो है वो उसको डील होने वाली है। इवन ये बात वहाँ की जो राजनेता उन्होंने ये बात बोल भी दी है। क्लियर हुआ। तो इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी, टेलीग्राम में लिंक दिया मिलेगा आप लोगों को, टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, मतलब सही बोला होगा मैंने, उम्मीद करता हूँ। अच्छा, आप वीडियो, आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो क्या कर सकते हैं, तो थोड़ी सी हेल्प मेरी भी कर सकते हैं, तो समझौता कर लीजिए हम आपस में, मैं आपको नॉलेज दूंगा और आप, आप मुझे लाइक और सब्सक्राइब दीजिए, ठीक है। हमारे बीच में भी एक समझौता होना चाहिए, ठीक है। सब्सक्राइब करिए चैनल को, लाइक करिए वीडियो को, और ज़्यादा ही पसंद आए, ज़्यादा ही हम अच्छा मतलब संबंध बनाना चाह रहे हैं तो एक काम कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। शेयर किसको भैया, वीडियो को और चैनल को भी। एक तो राइटिंग बड़ी ख़राब है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.